दोस्तों गर आपके भी WhatsApp के अंदर ये problem आ गई है जैसे ही आप अपने WhatsApp को open करते हो और जो आपके friend लोग अपने status लगा रहे हैं वो status आप watch करना चाहते हो तो ये सिर्फ यहाँ पर buffering होती रहती है लोडिंग नहीं होती है पूरी तरीक से और ये जो status है आपका ये चल नहीं रहा है तो यहाँ पर ये problem आ जाती है काफी लोग को आ जाती है WhatsApp के अंदर कि WhatsApp के जो status वीडियो होते हैं वो इसी तरीके से loading होते रहते हैं वो चलते नहीं है अच्छा ये एक कारण तो इनका होता है कि हमारा यहाँ पर अगर internet सही नहीं चल रहा है तो भी हमें इस तरह की loading होती है लेकिन उसमें थोड़ा सा बाद में ये वीडियो प्ले हो जाती है चल जाती है, status हमारा चल जाता है लेकिन यहाँ पर जो problem हमें आ रही है वो यह है कि हमने wifi पे भी चेक कर लिया sim के internet से भी चेक कर लिया उसके बाद भी हमारी वीडियो चल नहीं रही है और यहाँ पर loading हो रही है जबकि हमारा internet भी सही है सब कुछ सही है, अगर हम किसी और जगाँ पर internet को use करके देख रहे है अपने ही phone में, YouTube अगेरा पर तो वहाँ पर सब चीज ओके चल रही है लेकिन सिर्फ WhatsApp के status यहाँ पर loading हो रहे है, वो चल नहीं रही है प्ले नहीं हो रहे है तो इसका solution इस वीडियो से आपको मिलने वाला है वीडियो को भीने skip के आपको end तक देखना होगा वीडियो स्टार्ट करने से पहले अपने भाही का नाम जाने यहाँ पर यह सिर्फ इस तरह से loading हो रही है जैसे के आप देख रहे हो यह loading अगर आपकी हो रही है तो इसके लिए आपको करना क्या होगा आपको अपने WhatsApp का data clear करना पड़ेगा उससे पहले यह problem आपकी solve नहीं होगी अब data clear करने से पहले अगर आप यह सोच रहे होगे हमारी जो chat वगेरा है हमारी जो जितनी भी हमने message कर रखें वो भी delete हो जाएंगे data clear करने से तो बिल्कुल हाँ delete हो जाएंगे लेकिन अगर आप उनको बचाना चाहते हो तो वहाँ पर आपको करना क्या होगा आपको backup लेना पड़ेगा अपने whatsapp का अब backup कैसे लिया जाता है वो मैं आपको बताता हूँ backup लेने का जो तरीका होता है वो मैं आपको बता देता हूँ तो उसमें आपको करना क्या होगा आपको यहां पर बैक आजाना है कुछ इस तरीके से और बैक आने के बाद में वाट्सअप के अंदर ही चले जाना है वाट्सअप में जैसे आप जाएंगे यहां थिरी लाइन पर किलिक करना है setting पर click करना है और उसके बाद में chats के option पर आ जाना है यहाँ पर अब जैसे आप chats के option पर आएंगे तो यहाँ आपको एक option दिखाए दे रहा है chats backup तो इस पर आप click करेंगे इस पर click करने के बाद में यहाँ पर इसा interface आपके सामने आ जाएगा तो मैंने इस पर अभी backup के लिए इसको लगा रखा है जो कि आप यहाँ पर देख सकते हो यह 60 MB बैकप हो चुकी है मैंने इसको लगा रखा है अलरी तो आप यहाँ पर कुछ setting करेंगे जैसे के यहाँ आप देख सकते हो backup to google drive इस पर click करके यहाँ आप इसको daily पर select कर देंगे उसके बाद में आप यहाँ नीचे में देख सकते हो email ID Google account में email ID आप select कर देंगे जो कि आपके phone के अंदर हो उसके बाद में यहाँ नीचे से आप देख सकते हो backup using जिसको आप on कर देंगे और नीचे वाला जो है अगर आप backup के अंदर वीडियो को भी लेना चाहते हैं तो आ और अगर आप इसको नहीं लेना चाहते हैं तो आप इसको off रहने देंगे और उसके बाद में यहाँ आप देख सकते हो उपर में यह बैक अप चल रहा है यहाँ पर एक green color का backup आता है उस पर click करके इस तरीके से backup आपका होना स्टार्ट हो जाएगा जैसे के भी यहाँ पर ह चल रहा है बैक अप होने के बाद में जब यह पूरा complete backup हो जाएगा अब आप यहाँ पर क्या करेंगे आप इसका data clear करेंगे data clear करने के लिए आपको करना क्या होगा कहाँ पर जाना होगा यहाँ से back कर लेते हैं phone की setting के अंदर चलते हैं कुछ इस तरीके से phone के setting के अंदर जाकर भी आप जा सकते हो और इस तरीके से भी जा सकते हो जैसे के यह simple तरीका है जैसे के whatsapp है whatsapp पर long press करके इस तरीके से रखना है और app info के अंदर जाना है उसके बाद में यह वाला interface आपके सामने आ जाएगा अब यहाँ उपर में storage पर क्लिक करेंगे और य WhatsApp का update वगेरा आया है यह नहीं वह चेक करने के बाद में उसको वहीं से जो है आप चेक कर सकते हो फिर open करेंगे open करने के बाद में फिर आप नंबर से आईडी बना लेंगे और आपकी जो प्रॉब्लम होगी वह 100% हो जाएगी आई होप कि आपको वीडियो अच्छे लेगी लोगी आपको पसंद आए तो इसको लाइक करें शेर करें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में